Jharkhand में राज्यसभा की दो सीटों के लिए चुनाव होना है, लेकिन ना तो महागठबंधन और ना ही एनडीए ने अब तक उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया है। किन के नाम की चर्चा चल रही है और क्या है समीकरण, देखिए रिपोर्ट में। Jharkhand में राज्यसभा चुनाव को लेकर सरगर्मी तेज है। दो सीटों के लिए राज्यसभा चुनाव होने हैं। जिन सीटों के लिए चुनाव हो रहा है उनमें से एक बीजेपी के पास है तो दूसरी कांग्रेस के पास। बीजेपी के समीर उरांव का कार्यकाल खत्म हो रहा है तो कांग्रेस के धीरज साहू का कार्यकाल खत्म हो रहा। अभी तक किसी भी गठबंधन ने उम्मीदवार के नाम का ऐलान नहीं किया है, लेकिन कई उम्मीदवारों के नाम पर कयास लगाए जा रहे हैं। गांडेय के पूर्व विधायक डॉक्टर सरफराज अहमद ने नामांकन पत्र खरीदा है तो हरिहर महापात्रा ने भी नामांकन पत्र खरीदा है। हालाँकि उम्मीदवार कौन होंगे इस पर कोई खुलकर बोलने को तैयार नहीं।
इस पर अधिकृत जो वक्तव्य है वो आपके सामने आ जाएगा और ये आपकी सूचना है, अभी हमारी सूचना नहीं है। ये हम लोगों को भी खबर मिला है कि उन्होंने पर्चा लिया है और जिस तरह से चीज़ें सामने आ रही है, बैठक का दौर भी चल रहा है, तो बहुत जल्द या यूँ कहें कि कल से परसों तक में स्पष्ट रूप से आपके सामने नाम भी आ जाएगा, दल का भी नाम आ जाएगा, प्रत्याशी का भी नाम आ जाएगा।
थोड़ा नाम बता देंगे।
हरिहर महापात्रा Jharkhand की राजनीति में नया नाम है। हरिहर मुंबई के कारोबारी हैं और बीजेपी के करीबी माने जाते हैं। माना जा रहा है कि बीजेपी उन्हें राज्यसभा चुनाव में समर्थन दे सकती है। अगर वे नामांकन दाखिल करते हैं तो ये उनका पहला चुनाव होगा। हालाँकि नाम अभी तय नहीं हुआ है।
मीडिया में ही आ रही है, नहीं न तो अभी महागठबंधन के लोगों ने कोई उम्मीदवार घोषित किया है और मेरे यहाँ से भी कोई उम्मीदवार घोषित नहीं है। लेकिन जब अभी समय है और समय रहते ये सारी चीज़ों की घोषणा हो जाएगी। हमारा जो प्रदेश नेतृत्व है, केंद्रीय नेतृत्व है, इन बातों पर विचार कर रहा है और जो उम्मीदवार होगा वो सबके सामने, आप लोगों की सामने वो आएँगे।
विधानसभा में संख्या की बात करें तो विधानसभा में जेएमएम के उनतीस विधायक हैं, वहीं सहयोगी कांग्रेस के सत्रह जबकि आरजेडी के एक विधायक। वहीं एनडीए खेमे की बात करें तो बीजेपी के पास 26 और आजसू के तीन विधायक हैं। राज्यसभा चुनाव के नामांकन की आखिरी तारीख 11 मार्च है और जरूरत पड़ी तो 21 मार्च को मतदान होगा। Bureau report, kashish news.